So hey guys good morning how are you all hope you all are fine and जय हिंद सबको। तो काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर ने पूछा था कि एक कैंटीन कार्ड एंड कैंटीन के बारे में और उसके फैसिलिटी के बारे में हमें बताइए बोल के। तो उसी के चलते मैं ये वीडियो लेके आया हूँ आपके सामने। एंड जैसे कि मैंने एक दो दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट में भी पोस्ट किया था कि आपको CSD canteen के कार्ड के बारे में वीडियो एक डेडिकेटेड चाहिए तो मैं आप लोग के लिए ला सकता हूँ बोल के। तो उसमें मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला एंड आप लोग का शायद उसमें अप्रोक्स वन के लाइक हो चुका है। तो मुझे लगा कि हाँ इसके बारे में वीडियो बना देना चाहिए। तो इसी के चलते मैं ये वीडियो लेके आया हूँ आप लोग के सामने। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe करना ज़रूर मत भूलिएगा। एंड और मेरे काफ़ी सारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो मतलब वीडियो मेरे देखते तो हैं पक्का, लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं करते, तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। उसमें सब्सक्राइब करने में से एक्चुअली कुछ नहीं होता है ना। एंड बेल आइकन को ऑल में ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरे जो भी अपकमिंग वीडियो वगैरह है तो जैसे मैं अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आर्मी के अंदर में दो प्रकार के कार्ड होते हैं, CSD canteen card जो कि उसको जैसे कि एक लिक्विड कार्ड होता है और एक ग्रोसरी कार्ड होता है। तो हम पहले ग्रोसरी कार्ड के बारे में बात करेंगे, उसके यूजेस देखेंगे, उसके बेनिफिट क्या है और हम कहाँ कहाँ से सामान और कहाँ कौन कौन से कैंटीन से हम सामान निकाल सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो पहले हम ग्रोसरी कार्ड के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आपको दिख रहा होगा ग्रोसरी कार्ड कुछ इस तरीके से दिखता है। जैसे कि ग्रोसरी कार्ड में एक ऐसा होता है, जैसे हम ट्रेनिंग करते हैं उस टाइम में हमारा ग्रोसरी कार्ड नहीं बनता, ना ही लिक्विड कार्ड बनता है। हम जैसे ट्रेनिंग पास करके हम अपने यूनिट में अपने बटालियन में जाते हैं तो उसके बाद उसको दो महीना तीन महीना बाद अप्लाई करने के बाद दो तीन महीना बाद वो आपको बन के आ जाता है। एंड वो कैंटीन कार्ड में आपको जैसे अगर आप सिंगल हो और एक डबल होता है, एक सिंगल एक डबल होता है। जैसे कि डबल में होता है कि आप अपने फैमिली के साथ अटैच करते हो, उसको कंबाइन लेते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे कोई ऐसी जगह में हो जहाँ पे आप कैंटीन के वेलफेयर नहीं मिल पाता, आपको कैंटीन से सामान नहीं निकाल पाते, तो उसमें जैसे आप घर में छोड़ते हो कोई बंदे, तो घर में आपके फैमिली वगैरह जाके कैंटीन में कोई भी नियरेस्ट कैंटीन, आर्मी कैंटीन हो या कोई भी कैंटीन से आप सामान विड्रॉल कर सकते हो। और दूसरा जो अगर आपके पास अगर आप शादी नहीं हुए और आपने सिंगल ले रखा है तो आप अपने पास ही रखिए उसको सिंगल में यूज यूज़ कर सकते हो। तो ग्रोसरी कार्ड में भी कुछ ऐसे army CSD canteen card में जो कार्ड वगैरह होते हैं, ग्रोसरी कार्ड में भी एक ऐसे हैं कि उसमें आपको एक कोटा दिया जाता है हर एक महीना का। जैसे अभी दिसंबर चल रहा है तो दिसंबर में आपको एक कोटा दिया जाता है, एक रेंज दिया जाता है कि आप इतने अमाउंट तक आपका ग्रोसरी आइटम वगैरह CSD से ड्रॉ कर सकते हो। तो इसी तरह एक एक महीना का आपका होता है अभी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आप कुछ भी ग्रोसरी आइटम निकाल सकते हो। जैसे कि मैं आपको अभी एक वीडियो में एक सैंपल दिखाऊंगा कि ये ये आइटम वगैरह ग्रोसरी के आप निकाल सकते हो। जो आपको ये दिखाई दे रहा है कोलगेट, साबुन वगैरह, ये सरफ, शैम्पू वगैरह, ये सब आता है आपका ग्रोसरी आइटम में, यूजेस वगैरह में। और नमकीन वगैरह हो गया, हेयर ऑयल हो गया, ये सब आपके ग्रोसरी आइटम में आता है। ये सब छोटा छोटा अमाउंट है जो कि आपको मतलब कुछ क्वान्टिटी में आप निकाल सकते हो इसको। जैसे ये नहीं कि मतलब मुझे कोलगेट चाहिए तो मुझे पंद्रह चाहिए तो पंद्रह निकाल सकता हूँ, ऐसे नहीं है। आपको एक लिमिट दे रखा है ग्रोसरी ग्रोसरी कार्ड में कि आप फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आप एक फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से आप कुछ भी निकाल सकते हो इसमें, जैसे शैम्पू, साबुन, एक क्वांटिटी का हिसाब से। जैसे कि आप अगर साबुन निकालना चाहते हो, एक कार्ड से आपको आठ ही साबुन मिलता है, तो इस तरीके से आप आठ साबुन ही ले सकते हो एक महीना के अंदर। और जो ग्रोसरी में दूसरा चीज़ है कि जो बड़ा बड़ा आइटम होता है एंड इलेक्ट्रिक वगैरह आइटम होता है, तो उसमें आप मतलब वो ग्रोसरी में इंक्लूड नहीं होता है, उसका आपका अलग कोटा होता है उसमें, तो आप उसमें निकाल सकते हो, अलग से निकाल सकते हो उसमें। उसमें ग्रोसरी वाला में फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड में इंक्लूड नहीं होता वो, तो वो अलग अमाउंट होता है। एंड जैसे कोई कार वगैरह निकालता है, बड़ा बड़ा आइटम, फ्रीज, फ़ैन वगैरह होता है, तो कुछ भी मशीनरी चीज़ वगैरह जो लेता है उसको आप ऐसे नहीं निकाल सकते, लेकिन आपको जैसे कार लेना होगा या कुछ ऐसे इलेक्ट्रिक फ्रीज वगैरह हो गया, ये सब जैसे मतलब एक लाख से ऊपर वाला सामान जितना भी लेना होगा तो आपको कुछ एप्लीकेशन लिखना होता है एंड डिमांड देना होता है उसको। एंड जो भी सीएसडी का डीलर वगैरह है उनको अपने CSD canteen के थ्रू मतलब एप्लीकेशन पुटअप होता है एंड उनको डिमांड दिया जाता है। उस हिसाब से आपको जो भी बाहर के रेट है उनसे आपको सस्ता में मिल जाता है। और जो कार वगैरह भी ले सकते हो आप अपने नियरेस्ट कैंटीन से, है ना, तो उसमें काफ़ी सारे छूट होते हैं। तो ये सब सारे बेनिफिट है CSD canteen में एंड कार्ड के थ्रू से आप ले सकते हो। सो गाइस, ये तो था आपके ग्रोसरी कार्ड के बारे में। अब बात करते हैं हम लिकर कार्ड के बारे में। तो लिकर कार्ड के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो please like share and subscribe करना ना भूलिएगा। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो लिक्विड कार्ड के बारे में हम बात करने वाले हैं। Liquor card and smart card में कोई अंतर नहीं है गाइस, ये दोनों बहुत सिमिलर है, दिखते दोनों सिमिलर है, लेकिन यूजेस इनका अलग अलग है। लिक्विड कार्ड जैसे कि आपको नाम से पता चल गया होगा, ये एक लिक्विड के बारे में है। तो एक महीना का जैसा कोटा होता है, जैसे ग्रोसरी में कोटा था वैसे लिक्विड में भी कोटा होता है। तो आप एक महीना में आप एक महीना में आप पाँच बोतल अपना कार्ड से लिक्वर विड्रॉल कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी ब्रांड का हो, चाहे वो विस्की हो, रम हो या कुछ भी हो, ब्रांडी हो या कुछ भी, तो आप पाँच बोतल ले सकते हो। हालांकि ये 2019 में पहले एडवांस में निकाल सकते थे हम, लेकिन 19 से वो बंद हो गया था, फिर उसको हम आ, मतलब हमको पाँच ही बोतल दिया जाता था। लेकिन अभी फिर 2023 जनवरी से आपको लागू कर दिया है हमको कि हम एडवांस महीना का भी ले सकते हैं। जैसे कि अभी हम दिसंबर का निकाल रहे हैं और अभी अगर मैं छुट्टी जा रहा हूँ, मैं दिसंबर का पाँच बोतल निकाल रहा हूँ, तो अगला जो जनवरी 2023 का जनवरी का एडवांस महीना का भी मैं ले सकता हूँ। तो टोटल दस बोतल हो गया। तो ये सब अभी फिर दोबारा मतलब हो चुका है, अभी लागू 2023 जनवरी से लागू होगा। अगर आप 2023 जनवरी को हम छुट्टी जाएंगे तो उस टाइम में हम पाँच बोतल लेके एडवांस महीना का, फरवरी महीना का भी हम पाँच बोतल उसमें विड्रॉल कर सकते हैं। लिक्विड कार्ड से हम अपने सिर्फ लिक्विड ही नहीं, उससे आपको दूसरा बेनिफिट भी है कि आप उससे अपना ग्रोसरी आइटम भी निकाल सकते हो। हालांकि कभी-कभी क्या होता है कि जैसे आपके पास स्मार्ट कार्ड दूसरा वाला ग्रोसरी आइटम के लिए है जो कार्ड होता है, वो ग्रोसरी आइटम आप अपने घर में रख के लिक्विड कार्ड आपके पास होगा तो ग्रोसरी आइटम जो ग्रोसरी का कार्ड है वो अपने घर में आपके फैमिली वगैरह कोई भी नियरेस्ट कैंटीन से वो लोग सामान अपने घर के लिए यूज़ करने के लिए निकाल सकते हैं। वहाँ से आप अपने पास लिक्विड कार्ड रख के आप उसमें से भी लिक्विड, लिक्विड कार्ड से आप अपना ग्रोसरी आइटम निकाल सकते हैं। उसमें एक कोटा होता है कि ग्रोसरी आइटम भी हम निकाल सकते हैं उसमें से, तो वो सिर्फ 3500 का हम निकाल सकते हैं उसमें। और अभी तो ऐसा आ गया है कि 2023 से हम अपना ग्रोसरी जैसे लिक्विड कार्ड में हम अपना एडवांस कोटा भी निकाल सकते हैं अगले महीने का, तो वैसे ही ग्रोसरी कार्ड में भी हम एडवांस कोटा का सामान वगैरह ले सकते हैं। हालांकि आपको फिर अगले महीने जाओगे तो आपको नहीं मिलेगा वो कोटा, लेकिन अगर आपको उससे पहले चाहिए तो आप निकाल सकते हो उसमें से। तो यही था गाइस इसका बेनिफिट एंड इसका यूजेस वगैरह। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली vlog में, तब तक के लिए जय हिंद।